आज का ये आर्टिकल हिंदुस्तान न्यूज़पेपर से लिया गया है, क्योंकि कभी कभी देखता हूँ कि हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में भी बहुत बढ़िया आर्टिकल निकलते हैं। और ये आर्टिकल आपका जो Vikas दुबे का इनकाउंटर हुआ यूपी को, उसे लेकर, और जो अभी हाल में ही आपका देखा होगा आपने भरतपुर में जो राजा मानसिंह का इनकाउंटर हुआ था, उसमें जो अभी निर्णय आया हुआ है 35 साल बाद, उसमें आपके मथुरा कोर्ट में फैसला सुनाया जिसमें एक डीएसपी समेत 11 पुलिस वालों को उम्र कैद की सजा हुई है। तो उसी से संबंधित उसी आधार पर लिखा गया है। और दिलचस्प बात यह भी है कि ये जिस व्यक्ति ने आर्टिकल लिखा है ये पूर्व आईपीएस अधिकारी रहे हैं, विभूति नारायण राय पूर्व आईपीएस अधिकारी हैं। इसलिए भी इंटरेस्टिंग हो जाता है क्योंकि जब कोई अधिकारी लिखता है उस फील्ड में रहते हुए तो उसे पता चलता है कि वहाँ की स्थिति क्या है। अब आप इसे कीजिए, आप खेती कर रहे हैं या आप स्टूडेंट हैं तो आपको बेहतर मालूम होगा कि स्टूडेंट मतलब आपकी क्लास में क्या क्या है, सिलेबस क्या है। आप किसी और क्षेत्र में हैं तो आपको उस क्षेत्र के बारे में बेहतर नॉलेज होगा, तो इसलिए भी इंटरेस्टिंग हो जाता है आर्टिकल। तो इसमें आपका जो राजा मानसिंह का एक वो ओवरव्यू दे दूंगा यहीं, मतलब एक छोटा सा परिचय दे देंगे क्या हुआ था उस केस का, जिससे आपका समझने में भी सहूलियत होगी। 21वीं शताब्दी के पहले दशक में उत्तर प्रदेश के एक मुख्यमंत्री ने घोषित किया कि उनके शासन में साल भर के भीतर अपराध 50% कम हो गए। दिल्ली में प्रतिनियुक्ति पर आए उत्तर प्रदेश के एक आईपीएस अधिकारी ने लखनऊ सचिवालय में बैठे गृह सचिव को फोन खड़खड़ाया कि इस रफ्तार से तो प्रदेश अगले साल तक अपराध विहीन हो जाएगा। दूसरी तरफ से एक उपहास भरी हंसी सुनाई दी और साथ में यह सूचना मिली कि उनकी जानकारी एक महीना पुरानी है और अब तो अपराध 60% कम हो चुके हैं। अपराधों में कमी की यह जादुई छड़ी सिर्फ उन्हीं मुख्यमंत्री के पास नहीं थी। अपराध कम करने के अतिरिक्त उत्साह में उन्होंने इस छड़ी का कुछ हास्यास्पद इस्तेमाल कर अपनी भद पिटवा ली। पर सच तो यह है कि उनके पहले और बाद के तमाम मुख्यमंत्रियों को जादू की यह छड़ी बहुत पसंद रही। एक बात आप लोग देख रहे होंगे, अभी कुछ दिन पहले से आपने देखा है कि यूपी में किस तरह से अपहरण हो रहे हैं और लाशें मिल रही हैं। किसी के बच्चे की अपहरण कर कर उसे मार दिया जाता है, किसी को अपहरण करके मार दिया जाता है फिरौती ना मिलने के कारण, और उसकी लाश भी नहीं पता चलती है। तो अभी आप केस कुछ ज़्यादा ही यूपी में देख रहे हैं। आप लोग न्यूज़पेपरों से जुड़े रहते हैं, सोशल साइट से, तो आपको जानकारी मिलती रहती है।
तो उन्हीं का एक मजाक उड़ाया जा रहा है, क्योंकि आपने 2017 में देखा था जब चुनाव हो रहे थे विधानसभा के, तो उस समय आपने देखा होगा, फिर चाहे आपके पीएम साहब हों, होम मिनिस्टर साहब हों, अभी जो आपके होम मिनिस्टर साहब हैं अमित शाह, या फिर कोई और बीजेपी का नेता हो, वो सभी बोल रहे थे। यानी कि आपको आर्टिकल अगर कहीं इस तरह के आंसर लिखने को आता है तो किसी का नाम मत डालना है उसमें, ठीक है, पर्टिकुलर किसी व्यक्ति का नाम मत लिखा करिएगा उसमें, लेकिन मैं बता रहा हूं कि किसको लेकर कहा जा रहा है। तो उस समय उन्होंने कहा था कि मैं यूपी को भयमुक्त बना दूंगा, जो अपराधी इन्हें हटा दूंगा। आपने देखा होगा एक फिल्मी अंदाज में आपके योगी साहब भी बोल रहे थे कि वो यूपी, या तो यूपी में अपराधी छोड़कर यूपी भाग जाएं या इनकाउंटर में मारे जाएंगे। एक फिल्मी डायलॉग नहीं रहता है, आपने फिल्मों में देखा होगा, समझ रहे हैं। तो उसी को लेकर एक मजाक उड़ाया जा रहा है उनका। नक्शा जरायम 3 साला मुकाबलेवार नामक यह छड़ी हर थाने और जिले से उच्च अधिकारियों को भेजा जाने वाला कागज का एक टुकड़ा है, जिस पर पिछले 3 वर्षों के अपराधों का तुलनात्मक विवरण दर्ज होता है। मैंने सालों साल बड़ी दिलचस्पी से इस दस्तावेज का अध्ययन किया। इधर उर्दू खत्म करने के चक्कर में सुना कि इसका नाम बदल दिया गया है। बाकोल शेक्सपियर नाम में क्या रखा है, इसलिए काम इस कागज का पुराना ही है। थाना और जिला पुलिस की बुनियादी इकाइयां हैं और इसके प्रभारियों की कार्य क्षमता का मूल्यांकन इसी के आधार पर होता है। मसलन किसी थाने में अगर पिछले साल 10 लूट की घटनाएं दर्ज थी और यदि इस वर्ष 12 हो गई तो नतीजा निकलेगा कि लूट के अपराध 20% बढ़ गए हैं। थानों को मिलाकर जिले के आंकड़े बनते हैं और लिहाजा कहा जा सकता है कि जिले में लूट की 20% मामले बढ़े। इन आंकड़ों की समीक्षा रेंज, जोन, पुलिस मुख्यालय और मुख्यमंत्री कार्यालय तक होती है। इन्हीं के आधार पर विभिन्न स्तरों के अधिकारियों का मूल्यांकन भी देखने को मिलता है। यह जानना रोचक होगा आप सभी के लिए कि जादू की छड़ी से अपराध कम कैसे किया जाता। अब आबादी बढ़ रही है हो और बेतरतीब शहरीकरण हो रहा हो, बेरोजगारी और आर्थिक असमानता बढ़ रही हो, एक संस्था के रूप में परिवार अनुशासित कर सकने की क्षमता खो रहा हो। गरज यह है कि अपराध बढ़ाने के सारे कारण मौजूद हों और पूरी दुनिया में अपराध बढ़ रहे हों, तब ऐसा क्यों होता है कि हमारे देश में अपराध कम होते रहते हैं? उत्तर जादू की छड़ी के पास। उत्तर जादू की छड़ी के पास है। यानी का सीधा सा मतलब है कि उत्तर प्रदेश की एक मजाक सा उड़ा, मतलब आप कहते नहीं कि आप डायरेक्ट बार ना करते हुए एक ताना मारते हैं किसी को, समझ रहे हैं, किसी की बुराई करना है वो आप तो आप उसकी इस तरह से बुराई करते हैं कि उसे बुरा का बुरा लगे और सबको समझ में का समझ में आ जाए।
जैसे ही अपराध के तुलनात्मक आंकड़े ऊपर तक पहुंचते हैं तो अच्छे बुरे संदेश आने लगते हैं। यह स्पष्ट कर दिया जाता है कि राज्य अपराध कम करने के लिए कटिबद्ध है, मगर राज्य के पास ना तो इतना धैर्य व संसाधन है और ना ही उसकी दिलचस्पी इसमें है। वह पुलिस व न्याय प्रणाली में ऐसे सुधार करे जिनसे अपराध नियंत्रित हो सके, इसलिए वह शॉर्टकट तलाशता है। यह शॉर्टकट है कि FIR दर्ज ना करना। पिछले साल किसी भी श्रेणी में जितने मुकदमे लिखे गए, इस साल उनसे कम लिखना। कहने का मतलब है कि FIR ना करना, और जिससे आप समझ सकते हैं कि मुकदमों की संख्या भी कम ही रहेगी। इनका अनुमान है कि उत्तर भारत में 2/3 से अधिक मुकदमे आसानी से दर्ज नहीं होते हैं। पैसा, रसूख या पैरवी के बल पर कुछ दर्ज भी हो जाएं, तब भी आधे से अधिक दर्ज हुए मुकदमे हुए बिना रह जाते हैं। इसके लिए आप सिर्फ थाना इंचार्ज को दोषी नहीं ठहरा सकते हैं। मैंने ऊपर एक सूची दी जिन तक 3 साल के अपराधों के विवरण जाते हैं। इन सबको पता होता है कि वे झूठ का पुलिंदा देख रहे हैं और सब कुछ खुश होते रहते हैं। उनके अथक प्रयासों से अपराध नियंत्रण में है। सरकारी लंबे लंबे विज्ञापनों के जरिए दावे, सरकार जो होती है वो लंबे लंबे विज्ञापनों के जरिए दावे कर सकती है कि उनके उसके शासन में सब कुछ ठीक है। उत्तर प्रदेश में 1960 के दशक में जब NS Saxena police के मुखिया थे तो पुलिस थानों में ईमानदारी से मुकदमे दर्ज होने शुरू हुए तो अपराध कई गुना बढ़ गए। पर तब उन्हें मुख्यमंत्री चौधरी चरण सिंह का समर्थन हासिल था। जैसे जैसे मुख्यमंत्री के विरोधियों ने अपराधों की बाढ़ का हल्ला मचाया, वैसे वैसे यह समर्थन कमजोर पड़ता गया और फिर सब कुछ यथावत होता गया। एक बात आप भी जानते हैं कि हमारे देश में डेली कई तरह के अपराध होते हैं, लेकिन आप देखते हैं कि उन्हें दर्ज नहीं किया जाता है। और जब मुकदमा नहीं लिखा जाएगा, एक मतलब आप सोचिए रिपोर्ट नहीं लिखी जाएगी तो मालूम कैसे चलेगा कि हमारे देश में कितने अपराध हो रहे हैं डेली, कितने लोगों की मौत हो रही है। वही हाल है कि कोरोना जैसा हाल है कि अगर टेस्टिंग ही नहीं करोगे आप लोग तो पता कैसे चलेगा कि कितने केस आ रहे हैं डेली के। तो उसी की बात की जा रही है। अगर आपको मालूम करना है कि कितने केस आए और कितने अपराध हुए एक महीने में या एक दिन में, तो आपको केस लिखने होंगे, FIR करनी होगी। मुकदमे दर्ज ना करने से वास्तविक अपराध कम नहीं होता। जब जनता त्राहिमाम करने लगती है तो सरकार पुलिस को तुरंत न्याय करने के आदेश दे देती है। फिर पुलिस अपराधियों को पकड़कर अदालत में पेश करने की जगह मुठभेड़ में मार डालती है या नए चलन के अनुसार कम से कम उसके पैरों में तो गोली मार ही देती है। अपराध से लड़ने के लिए गठित एक संस्था को खुद अपराधी बनाने का इससे बदतर और क्या तरीका हो सकता है। अभी आपने देखा उसमें भी। और एक बात और, अभी जो आपके Vikas दुबे के एनकाउंटर के बाद न्यायालय पर जिस तरह से सवाल खड़े हुए, उसके बाद आपने देखा है कि एक इसके लिए अलग से आयोग बनाया जा रहा है, इस जांच के लिए अलग से। तो पता है इस तरह के सवाल उठने लगे कि न्यायालय को, उच्च न्यायालय और यानी कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को बंद कर देना चाहिए, क्योंकि जब पुलिस ही निर्णय करने लगे तो आपको इसकी जरूरत क्या है इन सब की। तो उसके बाद आपने देखा है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट सक्रिय हुआ। उसके बाद आपने देखा होगा कि एक ब्रांच बनाई गई है ये सब जो Vikas Dubey encounter की पड़ताल करने के लिए, जांच पड़ताल करने के लिए। आगे देखते हैं जो भी होगा। अपराधियों को मारकर अपराध काबू में आ सकता है तो वह सब ना घटता जो पिछले एक महीने में हमें देखने को मिला है। निशंस हत्यारों Vikas दुबे और उसके साथियों को निपटाने में जिन दिनों का कानपुर पुलिस लगी थी, उन्हीं दिनों उसी शहर में एक अपहरण हुआ और परंपरा के मुताबिक थाने में उसका मुकदमा नहीं लिखा गया। अपहृत के घर वाले तब तक दर दर भटकते रहे जब तक कि उन्हें उसकी हत्या की सूचना नहीं मिल गई। इन्हीं दिनों गाजियाबाद के एक पत्रकार की हत्या समेत दर्जनों ऐसी वारदातें हुई जो टल सकती थी अगर शुरू में ही एफआईआर दर्ज हो गई होती। लेकिन यूपी की पुलिस को आपने देखा है कि Vikas दुबे के साथियों का उनका एनकाउंटर करने में लगी हुई थी। उस समय भी आपने देखा है किस तरह से यूपी में वारदातें घट रही थी। और आप सोच रहे हो कि Vikas दुबे के मरने के बाद अगर इस तरह के अपराधों में कमी आई है तो गलत है। आप उसके बाद भी देख रहे हैं कि इस तरह से मर्डर किए जा रहे हैं, किस तरह से हर तरह से हर क्षेत्र में आप देख सकते हैं कि अपराध बढ़ रहे हैं। देखिए, इनकाउंटर कर देना किसी आदमी का ये लास्ट सॉल्यूशन नहीं होता है, समझ रहे हैं। जब तक हमारी पुलिस व्यवस्था में सुधार ना हो, ये कहाँ से पैदा हो रहे हैं आपके अपराधी, उस जड़ को खत्म ना किया जाए तब तक हम लोग कभी अपराध को खत्म नहीं कर सकते। हमें उसकी जड़ तक तो पहुंचना होगा कि आखिर अपराधी कहां से जन्म ले रहा है, समझ रहे हैं। वही हाल है कि आप समझिए कि एक बेशरम का पौधा देखा होगा आपने, ऊपर से काटते जाइए आप लोग, क्या फर्क पड़ेगा, फिर से वो उग जाती है वो। तो अगर उसे काटना है तो आपको जड़ ही निकालनी होगी उसकी, और जड़ से ही काट के फेंक देना होगा। यहाँ मेरा कहने का मतलब यह है कि उसकी जांच होनी चाहिए। अब आप सोचिए कि Vikas दुबे अगर जिंदा रहता और अच्छी कड़ी से कड़ी मैं कहता हूं फांसी होनी चाहिए थी, उसने जो काम किया है अगर सुप्रीम कोर्ट इससे निर्णय देता और जो भी फांसी मिलती इसे, वो मुझे लगता है बेहतर रहता है इससे। और उसके जिंदा रहने से कई तरह के राज भी खुलते कि उसके साथ कौन शामिल था। उसे इतना फरार करने में आप सोच सकते हैं कि 3 से 4 दिन आप लोग देखते हैं कि किस तरह से भागता रहता है वो।
उसके बाद आप देखते हैं कि यूपी से वो एमपी पहुंच जाता है। इस लॉकडाउन के समय में आप सोचिए, ना कोई वाहन चल रहा है, ना कोई, इतनी तगड़ी से जांच चल रही है, उसके बाद भी वहां पहुंच जाता है। तो कोई बड़ा आदमी तो उसके साथ मिला होगा, और इसमें सोचने वाली क्या बात है, मिला ही होगा 100%। तो उसी की बात की जा रही है। पुलिस से फर्जी इनकाउंटर कराने का परिणाम कितना भयानक हो सकता है, यानी कि करुणिक हो सकता है, इसका अंदाज हम हाल ही में भरतपुर के पूर्व विधायक राजा मानसिंह की हत्या के अपराध में सुनाए गए दंड से लगा सकते हैं। यह माना नहीं जा सकता है कि इतने प्रभावशाली व्यक्ति का इनकाउंटर छोटे स्तर के पुलिसकर्मियों ने अपनी मर्जी से किया हुआ, पर सजा उन्हीं को हुई है। Vikas दुबे के इनकाउंटर में भी कहीं ऐसा ही ना हो, यहाँ आपकी आशा लगाई जा रही है। जरूरत है कि सरकार के Vikas दुबे मामले में अदालती निजाम पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी को गंभीरता से लें। इसके साथ ही पुलिस को कानून का सम्मान करने वाली एक सभ्य संस्था बनाने की आवश्यकता है, पर इन सब के लिए बड़े धैर्य और संसाधनों की जरूरत होती है। सबसे पहले तो हर अपराध पर एफआईआर दर्ज करने की आवश्यकता होती है। इनकाउंटर के नाम पर हत्याएं बंद करनी पड़ेगी। पर क्या सरकारें शॉर्टकट की संस्कृति से मुक्त होना चाहेंगी? अभी तमिलनाडु में भी आपने देखा है पुलिस देखिए काम करती है, बेहतर करती है। कई क्षेत्रों में आपने देखा है कि पुलिस बहुत बेहतर काम करती है, लेकिन आपने देखा है तमिलनाडु में एक बाप को और बेटे को किस तरह से पीट पीट कर बेरहमी से मार डाला जाता है पुलिस के द्वारा। तो हम समझ रहे हैं ना, कहीं ना कहीं आप अगर, अभी मैं बता रहा हूं कि आप अगर आपसे कहा जाए कि आप लोग पुलिस वाले पर भरोसा, 100 पुलिस वालों पर भरोसा करेंगे या एक आर्मी वाले पर, तो आप निसंदेह कहेंगे कि हम आर्मी वाले पर भरोसा करते हैं। आप मोदी ही साहब को देखिए, हमारे प्रधानमंत्री साहब जम्मू कश्मीर जाते हैं, जो सबसे बुरा इलाका है, लद्दाख जा गए थे अभी कुछ ही दिन पहले, जहां चाइना लगा हुआ है, जहां पाकिस्तान बैठा हुआ है पड़ोसी, और नेपाल से भी हमारे रिश्ते बहुत खराब हो चुके हैं। उस भयानक स्थिति में वहां जाना खतरे से खाली नहीं हो सकता, लेकिन आर्मी वहां डटी हुई है। तो आप समझिए कि हमारे देश के प्रधानमंत्री को भी पूरी तरह से भरोसा है कि आर्मी के रहते हुए उनका कोई बाल बांका नहीं कर सकता है, इसलिए बिना कुछ तैयारी करे चले जाते हैं। और बाकी आप देखते हैं कि एक समय हुआ करता था कि 2014 में जब आपके प्रधानमंत्री साहब हमारे रैलियां किया करते थे, तब अपनी पुलिस लेकर चलते थे गुजरात की। इसका मतलब यही हुआ ना कि उन्हें भरोसा नहीं था अन्य राज्यों की पुलिस पर। मानसिंह की कहावत, हम अगर मानसिंह जो राजा मानसिंह की बात करें तो याद रखिए इनका 21 फरवरी 1985 को राजा मानसिंह समेत 3 लोगों की हत्या कर दी गई थी, पुलिस के द्वारा इनकाउंटर किया गया था। इनके बारे में याद रखिए, राजा मानसिंह के बारे में अगर पूछ ले क्वेश्चंस कभी, तो 5 दिसंबर 1921 को इनका भरतपुर रियासत यानी कि राजस्थान में इनका जन्म होता है। इनके पिता का नाम महाराजा किशन सिंह था, यानी कि एक महाराजा खानदान के थे।
इसके बाद आपने देखा होगा कि 1952 से ये विधायक निर्दलीय विधायक बनते हैं और 1985 तक ये निर्दलीय विधायक चुने जाते हैं। 1984 तक 7 बार निर्दलीय विधायक रहते हैं। आप समझ सकते हैं कि कितनी पावर हो गई। उसके बाद 8वीं विधानसभा 1985 में होती है। इस दौरान वो भी अपना राजा मानसिंह डीग एक विधानसभा है, वहां से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे थे। और 20 फरवरी 1985 को तत्कालीन मुख्यमंत्री जो वहां के थे शिवचरण माथुर भरतपुर के राजा मानसिंह के खिलाफ चुनाव लड़ रहे उनके जो कांग्रेस प्रत्याशी थे विजेंद्र सिंह, इनके समर्थन में एक सभा कर रहे थे। इस सभा में जो मुख्यमंत्री साहब थे उन्होंने राजघराने पर कटाक्ष किया और तरह तरह की टिप्पणी, आप जानते हैं नेता किस तरह से टिप्पणी करते हैं, वही की। उन्होंने जो राजा साहब के मान सिंह के जो झंडे थे उन्हें बैनर को फाड़ दिया। उसके बाद क्या हुआ कि इन्हें जो राजा मानसिंह थे इन्हें मालूम चल गया कि इस तरह से उनके ऊपर कटाक्ष किए जा रहे हैं, तो वो अपना आपा यानी कि गुस्सा आया उन्हें और वो अपनी जीप लेकर जहां वो मुख्यमंत्री आपके सभा कर रहे थे वहां पहुंचे। उन्होंने उस मंच को धराशायी कर दिया और जो मुख्यमंत्री माथुर का हेलीकॉप्टर था उससे भी अपनी जीप टकरा दी। उसके बाद वो वापस चले जाते हैं। अगले दिन क्या होता है कि 21 फरवरी 1985 को जब राजा मानसिंह डीग अनाज मंडी में बैठे थे तब मुख्यमंत्री माथुर के निर्देश पर पुलिस अधीक्षक जो उस समय के कान सिंह भाटी थे उन्होंने घेर कर उन पर फायरिंग की और मानसिंह के साथ ही सुमेर सिंह और हरि सिंह को गोली लगी, इनके दोस्त जो साथी थे, और इन तीनों को वह अस्पताल में मृत घोषित कर दिया जाता है। उसके बाद आपने देखा है कि 22 फरवरी 1985 को जिस तरह से आंदोलन हुए, उसके बाद माथुर ने जो मुख्यमंत्री थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया और हीरालाल देवपुरा को मुख्यमंत्री बनाया गया। उसके 35 साल बाद अभी आपका इसका निर्णय आया और आप देख रहे हैं कि जिस तरह से पुलिस वालों को सजा हुई, 11 पुलिस वालों को उम्र कैद की सजा हुई, डीएसपी समेत आपके 11 पुलिस वाले हैं। तो अब देखिए इनका विकास दुबे का आगे क्या निर्णय आता है। अब सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुका है तो अच्छे से जो भी निर्णय होगा आगे देखने को हमें मिलेगा। क्या रहता है कि आप सोचिए कि कोई नेता है और कोई वो है तो वो क्या करते हैं कि इनकाउंटर करवा देते हैं पुलिस के द्वारा। तो यही इनके राजा मानसिंह के केस में हुआ था। चलिए आप लोग तो जागरूक बने ही रहिए, फिलहाल जो होगा देखते रहिए। तमाशा चल रहा है, आप भी तालियां बजाते रहिए देश में जब तक जो चल रहा हो। एक तरफ हम लोग कोरोना से लड़ रहे हैं, एक तरफ जाति फाति हिंदू मुस्लिम मस्जिद मंदिर से लड़ते जा रहे हैं।
आगे देखिए कहाँ 70 साल हो गए देश 1947 से अभी तक उन्हीं परिस्थितियों में जी रहा है। आज भी हमें दूसरे देशों की जो भी आप देखते हैं, ट्विटर हो, फिर चाहे व्हाट्सअप हो, फेसबुक हो और आपका गूगल हो, फिर चाहे यूट्यूब हो, ये बाहरी देश की दुनिया में अमेरिका के ऊपर हम डिपेंड चल रहे हैं। और अभी चीन को देखिए आप लोग, उसका अपना विकिपीडिया हो गया, अपना यूट्यूब, अपना सब मतलब स्वदेशी अपना रहा है। हम देखिए हम लोग आत्मनिर्भर तब तक नहीं हो सकते हैं जब तक हम पूरी तरह से अपने आप में पूरी तरह से सक्षम ना हो जाए। खैर छोड़िए, लगे रहिए अपनी भक्ति में।